हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को rpf constable and SI भर्ती के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं, जो बिल्कुल दोस्तों आधिकारिक है। अक्सर ज़्यादातर लोग आप लोगों को बताते रहते हैं एज क्राइटेरिया के बारे में, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, लेकिन मेरा यही प्रयास रहता है कि हमेशा आप लोगों को मुद्दे की खबर दिखाऊँ। जी हाँ दोस्तों, बेसिक इन्फॉर्मेशन तो शायद सभी को पता होगा कि एज इसमें कितना मांगता है। दोस्तों जनरल वालों का अगर कांस्टेबल की बात किया जाए तो 18 से 25 साल जनरल वालों की एज मांगी जाती है। ओबीसी वालों को दो साल का रिलैक्सेशन मिलता है, कहने का मतलब 27 साल एज मांगी जाती है। अगर वहीं एससी एसटी वालों की बात किया जाए तो तीन साल का रिलैक्सेशन मिलता है। अब चलिए दोस्तों, क्या कुछ इन्फॉर्मेशन है आप लोगों को उससे रूबरू कराते हैं। दोस्तों हाल फिलहाल में न्यूज़पेपर में आई हुई इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आप लोग देखिए, रेलवे में वर्षों से ढाई लाख से अधिक पद खाली। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर खाली पदों की विवरण के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है। आवेदन से रिलेटेड भी अभी आप लोग इन्फॉर्मेशन देखोगे, बने रहिए दोस्तों। आप लोग वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हो तो दोस्तों लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आप लोगों तक हर एक इन्फॉर्मेशन ऑथेंटिक पहुंचता रहे। दोस्तों रेलवे भर्ती बोर्ड की सुस्त भर्ती प्रक्रिया के चलते भारतीय रेलवे के विभिन्न कैडर में 2.5 लाख से अधिक पद कई वर्षों से खाली पड़े हैं। आप लोगों को तो पता ही है, एनटीपीसी की भर्ती हो चाहे ग्रुप डी की भर्ती हो, दोनों भर्ती काफ़ी लंबे समय से चल रही है, अभी वो भर्ती कंप्लीट नहीं हो पा रही है। उसी वजह से दोस्तों नई भर्ती प्रक्रिया नहीं स्टार्ट हो पा रही है, नई भर्ती नहीं आ पा रही है। आप लोगों को चाहे rpf की भर्ती हो चाहे दोस्तों अदर कोई भी कैटेगरी का रेलवे में भर्ती हो। आगे आप लोग देखिए दोस्तों, इसके अलावा इंफॉर्मेशन क्या कुछ बताया गया है। इसमें पचासी फीसदी पद यानी 2.5 लाख के पचासी फीसदी पद रेल संरक्षा कर्मचारियों के हैं। रेल संरक्षा कर्मचारियों का ये कहने का मतलब है दोस्तों, रेल की जो सुरक्षा करते हैं उनका पद ये है पचासी फीसदी। आप लोगों को पता होगा दोस्तों, रेल का सुरक्षा रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के द्वारा किया जाता है। इसके अलावा जो गेटमैन होते हैं ग्रुप डी के तहत जिसकी भर्तियां होती है वो भी दोस्तों रेल संरक्षा के अंतर्गत ही आते हैं। यात्री ट्रेनों और मालगाड़ी के परिचालन में उनकी अहम भूमिका होती है। इसके अलावा एक आंकड़ा यहां पर बताया गया है, एक मार्च 2020 के आंकड़ों के अनुसार केंद्र सरकार के विभिन्न मंत्रालयों और विभागों में खाली पदों की संख्या 8 लाख अधिक है। हालांकि ये दोस्तों अलग अलग विभागों मंत्रालयों की बात की जा रही है साल 2020 के एक आंकड़े के अनुसार। मेन दोस्तों रेलवे भर्ती से जुड़ी क्या कुछ और इन्फॉर्मेशन है आप लोग यहाँ पर देखिए। रेलवे में दो लाख सैंतीस हजार दो सौ पंचानवे पद रिक्त हैं। रेलवे अधिकारियों का कहना है कि इसमें पचासी फीसदी रिक्त पद रेल संरक्षा। दरअसल दोस्तों रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड से जितेंद्र सिंह द्वारा सवाल जवाब किया गया था राज्यसभा में।
उसका लिखित भी एक जवाब आया हुआ है आप लोगों को, अभी मैं उससे रूबरू कराऊंगा, देन आप लोगों को पता लग पाएगा कि भर्ती प्रक्रिया कब से स्टार्ट होने की आशंका है। यहाँ पर आप लोग देखिए, राज्यसभा के द्वारा दोस्तों 23/3/2022 को इसके रिगार्डिंग एक लिखित में नोटिस जारी करके बताया गया था, occurrence and filling up vacancy is continuous process. कहने का मतलब है दोस्तों, एनटीपीसी ग्रुप डी की भर्ती जो चल रही है उसको एंड होने से पहले पहले कंटिन्यूअस प्रोसेस के तहत नई भर्ती प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी, जो भी भर्तियां आनी होगी। दोस्तों आप लोगों को मैं बता दूं, rpf constable एंड एसआई की दोनों पदों को मिलाकर लगभग 15,000 के समथिंग पोस्ट पर नई भर्ती की प्रक्रिया स्टार्ट होने की दोस्तों इन्फॉर्मेशन मिल रही है। जी हाँ दोस्तों, जून के स्टार्टिंग से हो सकता है इसके फॉर्म भरना ही स्टार्ट हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आप लोग निश्चिंत रहिए, डेफिनेटली इसकी अब भर्ती आने वाली है। काफ़ी लंबे समय से आप लोग इंतज़ार कर रहे थे, फुल नोटिफिकेशन आप लोगों को जून के प्रथम सप्ताह में मिल सकता है, ऐसी इंफॉर्मेशन मिल रही है। जैसे इससे रिलेटेड और कोई ऑथेंटिक जानकारी आएगी डेफिनेटली इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।